तो चलिए डियर स्टूडेंट्स, आज शुरू किया जाए। कल जो हम लोग पढ़े थे क्लास टेन के केमिस्ट्री का first chapter chemical reactions and equations का पार्ट वन, और आज आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि आज हम लोग शुरू करने वाले हैं पार्ट टू, यानी कि उसी चैप्टर के आगे पढ़ने वाले हैं। कल हम लोग physical change, chemical change, difference between physical change and chemical change, इसके अलावा what is the chemical reaction, all these topics had been discussed yesterday and today we are going to move forward. इसके थोड़ा सा आगे हम लोग पढ़ लेते हैं। चलिए देखिए, आज हम लोग बात करेंगे कि अगर कोई chemical reaction हुआ है तो कैसे पहचानेंगे कि chemical reaction हुआ है, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ chemical reaction. जैसे कि टॉपिक्स आप देख रहे हैं यहाँ पे है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ chemical reactions. तो generally there are five characteristics. First one is evolution of gas, second one is formation of precipitate, third one is change in colour, fourth one is change in temperature and fifth one is change in state. One by one हम लोग बात करेंगे, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक ऑफ chemical reactions के एक एक करके हम लोग आगे पढ़ते जाएँगे और समझते जाएँगे। The first one is evolution of gas. Evolution of gas मतलब कि अगर कोई chemical reaction हुआ है तो गैस निकल सकता है, यानी कि एक गैस का फॉर्मेशन हो सकता है। जब गैस निकलता है उसको इवोल्यूशन ऑफ गैस बोलते हैं। कि here is a figure, you can say this is a conical flask. Conical flask में क्या है, जिंक ग्रेन्यूल्स यानी कि जिंक के दाने को लिया गया है। इसमें ऊपर से डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, ये देखिए डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को यहाँ पे ऐड किया गया है। जैसे डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड को आप ऐड कीजिएगा तो इसमें बबल्स दिखाई देंगे, बबल्स का फॉर्मेशन होगा। और ये बबल्स किसके होते हैं, तो ये बबल्स हाइड्रोजन गैस के होते हैं, यानी कि बबल्स ऑफ हाइड्रोजन गैस। यानी कि यहाँ पे अगर आप जिंक को डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो जिंक क्लोराइड बनता है और हाइड्रोजन गैस निकलता है, यानी कि हाइड्रोजन गैस का फॉर्मेशन होता है। अब यहाँ पे देखिए ये जो डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड है इसके बदले में आप डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि अगर जिंक को डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराया जाए तो जिंक सल्फेट बनेगा और इसके साथ में कौन सा गैस निकलेगा, तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होता है। अब देखिए यहाँ पे जो कोनिकल फ्लास्क है, जैसा कि आप फिगर में देख रहे हैं, ये इसके बॉटम है। ये अगर आप इसके बॉटम को यहाँ पे अपने हाथ से इस जगह को यहाँ से हाथ से अपने हाथ से इसको टच कीजिएगा तो इसका जो टेम्परेचर होगा ये हाई होगा, यानी कि टेम्परेचर इसका ज़्यादा होगा। इस कह सकते हैं कि when we touch the bottom of the flask we feel that it is hot, यानी कि वो गर्म अनुभव होता है, वो गर्म हो जाता है।
There is a temporary change also in this. ये यहाँ पे देखिए temperature change, not temporary change. यहाँ पे इस रिएक्शन में दो चीज़ें हो रही हैं। First one is evolution of gas and another one is temperature change. Temperature change मतलब कि इसका टेम्परेचर राइज कर रहा है। इसका अनदर एग्जांपल भी हो सकता है। जैसे देखिए अनदर एग्जांपल क्या है कि when magnesium is reacted with dilute sulphuric acid, यानी कि अगर आप इस मैग्नीशियम को डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड तो यहाँ पे मैग्नीशियम सल्फेट और फिर से हाइड्रोजन गैस निकलता है। Another example is <clears throat> when dilute acid, dilute acid मतलब कि आप यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड भी इस्तेमाल कर सकते हैं और हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके रिएक्शन कराते हैं, इसको पोर करते हैं। पोर का मतलब किसी के ऊपर डालते हैं, किस पे डालना है तो सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट के ऊपर आप रिएक्शन कराइएगा एक टेस्ट ट्यूब में लेकर के। तो जब अगर आप एक टेस्ट ट्यूब में लेकर के इसको रिएक्शन कराते हैं तो वहाँ पे एक गैस निकलता है, that is carbon dioxide gas is evolve. तो आप यहाँ पे रिएक्शन देख सकते हैं कि this is sodium carbonate reacts with dilute hydrochloric acid, तो इट गिव्स सोडियम क्लोराइड, यानी सोडियम क्लोराइड बनता है। इसके साथ में एक चीज़ और बनता है वाटर, और एक गैस का फॉर्मेशन होता है। This gas is what? This gas is carbon dioxide gas. Previous example में हम लोग देखे थे कि हाइड्रोजन गैस निकला था, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकला है। तो इस बात से पता चलता है कि अगर कोई रिएक्शन होता है तो उस रिएक्शन में एक गैस का अगर इवोल्यूशन हो रहा है तो it means there is a chemical change, वहाँ पे केमिकल चेंज है, chemical reaction है वहाँ पे। चलिए सेकेंड देखते हैं हम लोग। Second characteristic is formation of precipitate, यानी कि प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन होता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि प्रेसिपिटेट है क्या। तो जब कोई रिएक्शन होता है तो उसमें एक सॉलिड चीज़ बनता है, यानी कि सॉलिड सब्सटेंस बनता है, जिसको हम लोग सॉलिड प्रोडक्ट बोलते हैं। यानी कि ए सॉलिड प्रोडक्ट, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिफिनीशन है what is precipitate, a solid product which separates out, जो कि अलग हो जाता है। ये सॉलिड प्रोडक्ट क्या हो जाता है, अलग हो जाता है, separates out from the solution, from the solution during a chemical reaction, यानी एक chemical reaction के ड्यूरिंग में ये बनता है एक सॉलिड प्रोडक्ट और ये सेपरेट आउट होता है, यानी कि अलग हो जाता है, तो इसी को बोलते हैं प्रेसिपिटेट। तो प्रेसिपिटेट को आप शॉर्टकट में क्या लिख सकते हैं, तो प्रेसिपिटेट को आप लिख सकते हैं पीपीटी, यानी कि PPT is a short form of precipitate. अब देखिए यहाँ पे पीपीटी लिखा हुआ है, पीपीटी का मतलब प्रेसिपिटेट। अब आगे आ जाइए कि ये प्रेसिपिटेट हम लोग कैसे बना सकते हैं। तो प्रेसिपिटेट बनाने का तरीका देखिए कि अगर एक प्रेसिपिटेट को आप बनाना चाहते हैं तो आप इसको मिक्स कीजिए। किसके साथ मिक्स कीजिएगा, दो एक्वस सॉल्यूशंस, यानी कि एक्वस सॉल्यूशन को क्या करना है, मिक्स करना है। ये एक्वस सॉल्यूशन किसके होंगे, तो रिएक्टेंट के होंगे।
और ये दोनों को मिक्स कीजिएगा तो एक ऐसा प्रोडक्ट बनेगा, एक ऐसा प्रोडक्ट बनेगा जो इनसोल्यूबल होता है, यानी कि a product which is insoluble. ये देखिए यहाँ पे इनसोल्यूबल प्रोडक्ट इज फॉर्म्ड, उसको बोलते हैं हम लोग प्रेसिपिटेट। एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग, एग्जाम्पल आ जाइए, यहाँ पे एग्जाम्पल लिखा हुआ है, ये देखिए एग्जाम्पल क्या हो गया कि व्हेन पोटेशियम आयोडाइड, ये सॉल्यूशन के फॉर्म में है, यहाँ पे देखिए सॉल्यूशन है, और लेड नाइट्रेट यानी कि लेड नाइट्रेट भी सॉल्यूशन लेना है। ये पोटेशियम आयोडाइड और लेड नाइट्रेट का अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो रिएक्शन कराने के बाद यहाँ पे एक कंपाउंड बनता है, दैट कंपाउंड इज व्हाट, तो वहाँ पे देखेंगे आप लेड, ये देखिए यहाँ पे दिखा रहे हैं, यहाँ पे है लेड आयोडाइड, ये देखिए लेड आयोडाइड, ये लेड आयोडाइड जो होता है वो एक येलो प्रेसिपिटेट होता है, यानी कि जो बॉटम में जम जाएगा। प्रेसिपिटेट जो होता है अगर किसी भी बीकर में आप लिए हैं सॉल्यूशंस को, जैसे यहाँ पे दो सॉल्यूशंस है, first one is potassium iodide, second one is lead nitrate, ये दोनों को बीकर में लिए तो बीकर के बॉटम पे ये आकर के जम जाएगा, बैठ जाएगा, और इसके साथ में पोटेशियम नाइट्रेट भी बनता है जो कि सॉल्यूशन के फॉर्म में होता है। सेकेंड बात करते हैं हम लोग यहाँ पे देखिए सेकेंड क्या हो गया, तो ये है आपका सल्फ्यूरिक एसिड, ये सल्फ्यूरिक एसिड आप लीजिए और बेरियम क्लोराइड, ये दोनों सॉल्यूशन के फॉर्म में है, ये दोनों सॉल्यूशन लिए हम लोग। अब ये दोनों सॉल्यूशन के आप रिएक्शन कराइएगा तो यहाँ पे क्या बन रहा है, तो देखिए यहाँ पे बन रहा है बेरियम सल्फेट, ये देखिए ये बेरियम सल्फेट है। अब ये जो बेरियम सल्फेट बना है तो यहाँ पे देखेंगे ये लिखा हुआ व्हाइट प्रेसिपिटेट, ये देखिए ये व्हाइट प्रेसिपिटेट बन रहा है, यानी कि प्रेसिपिटेट कैसा है तो व्हाइट है, तो व्हाइट प्रेसिपिटेट बनता है। और इसके साथ में क्या चीज़ बनता है, तो यहाँ पे देखेंगे आप हाइड्रोजन क्लोराइड, यानी कि हाइड्रोजन क्लोराइड जो सॉल्यूशन के फॉर्म में प्रेजेंट रहेगा। एक बात और हम लोग बात किए थे कि प्रेसिपिटेट बनाने के लिए आप दो सॉल्यूशन का इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो आप किसी सॉल्यूशन में एक गैस को पास कराइए। तो यहाँ पे एक सॉल्यूशन है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सॉल्यूशन कैसा सॉल्यूशन है, तो ये है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, एक सॉल्यूशन है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। इसमें हम लोग एक गैस को पास करा रहे हैं, ये देखिए गैस को पास किए, ये गैस है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। अब इसमें आप गैस को पास कराइएगा तो क्या होगा, तो एक वाइट प्रेसिपिटेट फिर से बनेगा, कैल्शियम कार्बोनेट बोलते हैं उसको, यानी कैल्शियम कार्बोनेट वाइट प्रेसिपिटेट, इसके साथ में एक चीज़ क्या बन रहा है, वाटर। तो अगर किसी भी प्रोसेस में, किसी भी चेंजिंग में प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन हो रहा है तो हम बोल सकते हैं कि वहाँ पे chemical reaction हो रहा है। Third characteristic is change in colour, ये देखिए ये है third characteristic change in colour, यानी कि कलर में चेंजिंग होता है। <clears throat> तो some chemical reactions are characterized by the change in colour, यानी कि कुछ ऐसे chemical reactions होते हैं जिसमें कलर में चेंजिंग होता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि साइट्रिक एसिड, साइट्रिक एसिड जो साइट्रस फ्रूट्स में पाया जाते हैं, यानी कि यहाँ पे हम लोग साइट्रिक एसिड लिए हैं। ये देखिए ये साइट्रिक एसिड है। साइट्रिक एसिड कहाँ से लिए हैं? तो लेमन जूस से लिए हैं। ये लेमन, और इसको हम लोग पोटेशियम परमैंगनेट से रिएक्शन करा रहे हैं। पोटेशियम परमैंगनेट का कलर कैसा होता है? तो उसका कलर पर्पल कलर का होता है। ये देखिए पर्पल सॉल्यूशन, यानी कि पर्पल कलर का होगा। अब ये दोनों का आप रिएक्शन कराइएगा तो ये कलरलेस सॉल्यूशन बना देगा। कलरलेस का मतलब ये पर्पल कलर गायब हो जाता है। तो there is example of change in colour, यानी कि एक chemical reaction है जिसमें कलर में चेंजिंग हो रहा है, तो हम बोल सकते हैं कि chemical reaction has taken place, यहाँ पे chemical reaction हुआ है। Another example is sulphur dioxide gas. एक यहाँ पे देखिएगा सल्फर डाइऑक्साइड है जो गैस है, यहाँ पे देखिए सल्फर डाइऑक्साइड गैस। अब यहाँ पे क्या है कि एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट, ये देखिए एक सॉल्यूशन है पोटेशियम डाइक्रोमेट का। इसका कलर कैसा होता है? तो इसका कलर होता है ऑरेंज। ये ऑरेंज कलर का है। अगर आप इसमें सल्फर डाइऑक्साइड गैस पास कराइएगा तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस पास कराने के बाद में इस सॉल्यूशन का कलर कैसा हो जाता है? ग्रीन, ग्रीन कलर हो जाएगा। तो आप समझ जाइए कि यहाँ पे chemical reaction हुआ है। यहाँ पे आप इसको फिगर से समझ सकते हैं कि ये देख लीजिए, ये एक फिगर हो गया। इस फिगर में हम लोग देखते हैं कि ये एक बी टेस्ट ट्यूब है। टेस्ट ट्यूब में क्या लिया गया है? Orange solution of potassium dichromate. इसमें सी ओ टू गैस को पास कराया गया, जिसका कलर कैसा हो गया है? ग्रीन सॉल्यूशन हमें मिला है। यानी कि यहाँ पे जो ऑरेंज था, ऑरेंज से कैसा बन गया? ग्रीन। तो there is a change in colour. Fourth is change in temperature. <clears throat> अब यहाँ पे समझते हैं इसको, चेंज इन टेम्परेचर। तो the rise in temperature and fall in temperature are commonly termed as change in temperature. अगर राइज हो रहा है, ये देखिए राइज या फॉल हो रहा है, तो दोनों को मिला करके हम लोग बोलते हैं चेंज इन टेम्परेचर। तो कुछ ऐसे chemical reactions हैं, कुछ ऐसे chemical reactions हैं जैसे यहाँ पे देखिए कि जिसमें एनर्जी रिलीज होता है, लेकिन कुछ ऐसे chemical reactions हैं जिसमें एनर्जी क्या होता है, एब्जॉर्ब होता है, यानी कि ये एनर्जी के एब्जॉर्ब करते हैं और कुछ क्या करते हैं, रिलीज करते हैं। तो इस बेसिस पे, on the basis of energy change, there are two types of chemical reactions. One is exothermic reaction, ये देखिए यहाँ पे, और another one is endothermic reaction, एक एक्सो और एक इंडो। तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग एक्सोथर्मिक रिएक्शन किसको बोलेंगे। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन यानी कि the reaction in which energy is released, the reaction in which energy is release, यानी कि एनर्जी क्या हो रहा है, निकल रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, energy is release as a product, यानी कि प्रोडक्ट के फॉर्म में एनर्जी निकलता है, उसको बोलते हैं हम लोग एक्सोथर्मिक रिएक्शन। यहाँ पे इस बीकर में देखिए ध्यान से, ये एक बीकर है जो हार्ड ग्लास का बना हुआ है। अब यहाँ पे बात करेंगे कि ये हार्ड ग्लास का क्यों है, कि वहाँ क्या हम लोग जनरल ग्लास इस्तेमाल कर सकते हैं? तो जनरल ग्लास इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे एनर्जी बहुत ज़्यादा निकलता है। जब ज़्यादा एनर्जी निकलेगा तो ये ग्लास जो है, ये बीकर ये क्रैक कर सकते हैं। इसीलिए हम लोग यहाँ पे कैसा ग्लास लिए हैं, तो हार्ड ग्लास। इस ग्लास में क्या लिया गया है, क्विक लाइम। क्विक लाइम को लाइम भी बोला जाता है, जिसका फार्मूला होता है सी ए ओ यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड। इसमें जैसे ही आप वाटर को पोर कीजिएगा, यानी देखिए यहाँ पे वाटर को क्या किया जा रहा है, पोर किया जा रहा है। वाटर हम लोग टेस्ट ट्यूब से डाल रहे हैं, तो जैसे ही डालेंगे तो ये एक स्लेक्ट लाइम बन जाएगा। जैसे पहले ये क्विक लाइम था, अब क्या बन गया, स्लेक्ट लाइम। तो क्विक लाइम से बन गया स्लेक्ट लाइम, और लेकिन ये जो बीकर है ये कैसा हो गया, हॉट हो गया, बीकर बिकम्स हॉट। तो इसको आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो लाइम है, लाइम और क्विक लाइम, इसको दोनों नाम है। इसमें अगर वाटर मिलाते हैं तो ये स्लेक्ट लाइम बनता है, इसके साथ साथ में एनर्जी रिलीज होता है। तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहीं भी होता है तो आप वहाँ पे प्लस हीट देखेंगे लिखे हुए, प्लस हीट रहेगा या प्लस एनर्जी रहेगा, means energy is released during the reaction. Another example is burning of fossil fuel are also exothermic reaction, यानी कि जो फॉसिल फ्यूल जलते हैं वो एक्सोथर्मिक रिएक्शन का ही एग्जाम्पल है। <clears throat> चलिए आगे देखते हैं हम लोग endothermic reaction. Endothermic reaction, the reaction in which heat और एनर्जी इज एब्जॉर्ब्ड। यहाँ पे देखिए एब्जॉर्ब्ड यानी कि एनर्जी क्या होता है, एब्जॉर्ब्ड होता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं एंडोथर्मिक रिएक्शन। अगर ये एनर्जी एब्जॉर्ब नहीं होगा तो ये रिएक्शन ही नहीं होगा, क्योंकि एनर्जी जो एब्जॉर्ब हुआ है ये किस लिए हुआ है, to carry out the reaction, यानी कि रिएक्शन को कराने के लिए, to carry out the reaction, reaction को कराने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है, तो उसको हम लोग एंडोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। What is the example? Example is here. <clears throat> देखिए एग्जाम्पल क्या है कि barium hydroxide, barium hydroxide, this is the formula of barium hydroxide, B A O H two the whole two, यानी कि बी ए ओ एच का होल टू है, ये बेरियम हाइड्रोक्साइड है। इसको आप ऐड कीजिए किसके साथ, तो ammonium chloride. Ammonium chloride, what is the formula, N H four C L, ammonium chloride, N H four is ammonium और सी एल क्लोरीन, ये दोनों को ऐड करते हैं अमोनियम क्लोराइड। एक टेस्ट ट्यूब में लेकर के हम दोनों को ऐड करते हैं तो क्या बनता है, तो बेरियम क्लोराइड, बेरियम क्लोराइड बनेगा, इसके साथ में अमोनिया बनता है और इसके साथ में वाटर बनता है, यानी कि तीन चीज़ें बनती हैं। जब बेरियम हाइड्रोक्साइड का रिएक्शन किससे होता है, अमोनियम क्लोराइड से, तो बेरियम क्लोराइड, एक अमोनिया और दूसरा क्या है, वाटर। और इसके साथ साथ में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे बहुत ही ये ध्यान देने वाली बात है, देखिए कि क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, माइनस एनर्जी। माइनस एनर्जी का मतलब एनर्जी निकला नहीं है, एनर्जी को एब्जॉर्ब किया गया है रिएक्शन को करने के लिए। तो जिस बीकर में ये रिएक्शन कराया जाता है, अगर एक बीकर लेते हैं आप यहाँ पे, इस बीकर में यहाँ पे हम लोग क्या कर लिए हैं, ये बेरियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन हो गया, ये बेरियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन है। और इसमें हम लोग क्या करते हैं कि अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन को मिला देते हैं। तो अमोनियम क्लोराइड का सॉल्यूशन जब मिला दीजिएगा तो क्या बनेगा, बेरियम क्लोराइड बनेगा, इसके साथ में अमोनिया बनेगा। यहाँ पे देखिए अमोनिया, अमोनिया का मतलब होता है N H three, N H three, ये अमोनिया है, लेकिन यहाँ पे अमोनियम क्लोराइड है। ये जो हमारा प्रोडक्ट है क्या है, रिएक्टेंट क्या है, अमोनियम क्लोराइड। अमोनियम का मतलब N H four, N H four, ये अमोनियम है, लेकिन यहाँ पे जो बन रहा है वो क्या बन रहा है, एन एच थ्री बन रहा है। इसके साथ में वाटर और एनर्जी रिलीज होता है। अगर आप हम लोग हाथ से, हैंड से यहाँ पे टच करते हैं, इस जगह पे, इसके बॉटम को टच कीजिएगा तो ये कैसा फील करेगा, ये कूल फील करेगा, यानी कि आपको ठंडा का अनुभव होगा। रीजन ये है कि एनर्जी को यहाँ पे क्या किया गया है, एब्जॉर्ब किया गया है। चलिए द लास्ट कैरेक्टरिस्टिक, जो कैरेक्टरिस्टिक का हम लोग Chemical reaction पढ़ रहे हैं कि Chemical reaction कैसे पहचाना जाए, उसका क्या पहचान है, इसका लास्ट कैरेक्टरिस्टिक है फाइव नंबर जो फिफ्थ है, ये है चेंज इन स्टेट, यानी कि स्टेट में चेंजिंग होता है। तो in some chemical reactions the physical state of reactants change, यानी कि रिएक्टेंट्स का फिजिकल स्टेट क्या होता है, चेंज होता है। एक एग्जाम्पल से देखते हैं हम लोग यहाँ पे। एग्जाम्पल देखिए क्या है कि ये एक कैंडल है, ये कैंडल जो होता है किस चीज़ से मिल के बना होता है, तो वैक्स, ये एक वैक्स हो गया, ये देखिए वैक्स से मिल के बनता है। इसके साथ में वीक, वीक मतलब बाती हम लोग बोलते हैं, जो रस्सी होता है कॉटन का, और यहाँ पे क्या है, ये फ्लेम जल रहा है। तो जब बर्निंग ऑफ कैंडल होता है तो कैंडल किससे बना होता है, वैक्स से, और एक चीज़ क्या होता है, वीक होता है। जब ये जलता है तो ये वैक्स सॉलिड है, वैक्स क्या है, सॉलिड, तो ये लिक्विड वैक्स में चेंज होगा। फिर यही लिक्विड वैक्स किसमें चेंज होगा, तो वेपर में चेंज होगा। अब वेपर में जब चेंज होगा तब जा कर के बर्निंग स्टार्ट होता है, यानी कि वेपर वैक्स है वो जलता है, और जब जलेगा तो क्या बनाएगा, सॉलिड वैक्स जो है वो चेंज होता है वाटर में, यानी कुछ वाटर निकलता है जो रूम टेम्परेचर पे लिक्विड होता है, इसके साथ साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सॉलिड, जो हमारा सॉलिड था, सॉलिड वैक्स है, ये किस किस चीज़ में चेंज हो रहा है, तो ये लिक्विड बनाया, वाटर के फॉर्म में क्या बनाया, लिक्विड बनाया, ये सॉलिड था लिक्विड, और इसके साथ साथ में क्या चीज़ हो गया, तो एक चीज़ और बनाया गैस, जो कार्बन डाइऑक्साइड बनाया, यानी कि सॉलिड लिक्विड और गैस में चेंज हो रहा है। तो इसे हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे चेंज ऑफ स्टेट हो रहा है। इसका एक और एग्जाम्पल है, देखिए another example is electrolysis of water.
इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर, यानी कि वाटर लिक्विड है, इसमें अगर आप इलेक्ट्रिसिटी पास कराते हैं तो दो गैस बनते हैं, एक है हाइड्रोजन गैस, ऑक्सीजन गैस। इसको बारे में हम लोग डिटेल में आगे पढ़ेंगे, डिकम्पोजिशन रिएक्शन जब पढ़ेंगे वहाँ पे। तो यहाँ पे लिक्विड क्या चीज़ में बदला, गैस में, गैस में, यानी कि लिक्विड था गैस में बदल गया, जिसको बोलते हैं हम लोग चेंज इन स्टेट। अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं जो जानने वाली बातें हैं। ये देखिए क्या है कि there are some chemical reactions. तो कुछ कुछ Chemical reactions हैं, जैसे Chemical reactions के बारे में बात करें कि यहाँ पे कुछ कुछ Chemical reactions जो एक से ज़्यादा करेक्टरिस्टिक को शो करते हैं। तो first example is here zinc granules. देखिए जिंक ग्रेन्यूल्स को रिएक्शन कराता था डाइल्यूट एसिड, ये डाइल्यूट एसिड एच सी एल भी हो सकता है, यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी हो सकता है, इसके अलावा ये H two S O four भी हो सकता है। तो किसी के साथ रिएक्शन कराइएगा तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन गैस बनता है, हाइड्रोजन गैस निकला। इसके साथ साथ में उसका टेम्परेचर क्या होता था, टेम्परेचर राइज कर जाता था, गर्म हो जाता। उसके हम लोग बॉटम को, जो बीकर है उसका बॉटम के छूते थे तो गर्मी लगती थी, यानी कि वहाँ पे एनर्जी भी रिलीज हो रही है, यानी कि चेंज इन एनर्जी है, इसके साथ साथ में गैस भी रिलीज हो रहा है। यहाँ पे दो दो चीज़ें हुई हैं। Another example is what, another example is precipitate. जब हम लोग प्रेसिपिटेट के बारे में पढ़ रहे थे तो प्रेसिपिटेट में हम लोग क्या देखे थे कि अगर पोटेशियम आयोडाइड को आप लेड नाइट्रेट के साथ रिएक्शन करें तो यहाँ पे क्या बनता है, एक प्रेसिपिटेट बनता है जिसका नाम है लेड आयोडाइड। और ये कलर कैसा है, तो इसका कलर था येलो कलर का बना था प्रेसिपिटेट, पिछले हम लोग जब देखे थे फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट में। तो यहाँ पे येलो यानी कि कलर का चेंजिंग हुआ, दूसरा प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन हुआ। तो इस रिएक्शन में दो दो चीज़ें हो रही हैं। तो कुछ ऐसे रिएक्शंस होते हैं जिसमें एक या एक से ज़्यादा यानी कि दो तीन कैरेक्टरिस्टिक भी शो हो सकता है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग कल बात करेंगे Chemical equations किसको बोलते हैं, Chemical equations को बैलेंस कैसे करना है, ये सारी बातें हम लोग जानेंगे। इसलिए आप इसको लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नए वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। चलिए धन्यवाद, thank you.